हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल Sandhya Gyan में स्वागत है। चलिए आज का क्वेश्चन देखने से पहले मैं बोलना चाहूँगा, आप हमारे चैनल पे नए हैं तो एक लाइक सब्सक्राइब करिए, ठीक है। तो चलिए आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। ये मैंने आपको अगली बार दिया था क्वेश्चन करने के लिए। चलिए आइए इसका आंसर जान लेते हैं। बताइए कि जब चलते हुए वाहन में ब्रेक लगाए जाते हैं तब गतिज ऊर्जा डैश डैश में रूपांतरित हो जाती है। तो किस में रूपांतरित होती है? तो यह होती है आपका ताप में, ठीक है, ताप ऊर्जा में आपका रूपांतरित हो जाती है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि किस वाहन को रोकने के लिए आवश्यक बल निम्न में से किस स्थिति पर निर्भर करता है? तो इसका चलिए आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ए व बी दोनों पे, यानी कि वाहन के भार पर और डिसेलरेशन सेट पर, ठीक है, दोनों पर निर्भर करता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि काइल स्प्रिंग आघात को डैश डैश के द्वारा अवशोषित करता है, बेंडिंग या फिर ट्विस्टिंग या कंप्रेशन या फिर टेंशन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका कंप्रेशन, ठीक है, compression is the right answer. चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि निम्न एक प्रकार का लीफ स्प्रिंग है। तो थ्री, यहाँ पे थ्री होगा, थ्री क्वार्टर एलिप्टिकल या सेमी एलिप्टिकल या फिर क्वार्टर एलिप्टिकल या उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका उपरोक्त सभी, ठीक है। थ्री क्वार्टर एलिप्टिकल, एलिप्टिकल भी होगा और सेमी एलिप्टिकल भी होगा और क्वार्टर एलिप्टिकल, ठीक है, सभी होगा। चलिए आगे देखते हैं। बताइए टार्सन बार बनाने के लिए प्रयुक्त होने वाला मटेरियल है स्टील या कास्ट आयरन या हार्ड कार्बन स्टील या उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा स्टील, ठीक है, steel is the right answer. यानी कि टार्सन बार बनने के लिए स्टील का प्रयोग किया जाता है या स्टील मटेरियल का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बताइए स्प्रिंग सैकल्स का प्रयोग उपयोग निम्न में से किसे जोड़ने के लिए किया जाता है? आपके ऑप्शन है चेचिस तथा फ्रेम, फ्रेम तथा, तथा स्प्रिंग या स्प्रिंग तथा एक्सल या चेचिस फ्रेम तथा एक्सल या उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चेचिस फ्रेम तथा स्प्रिंग, यानी कि option A is the right answer, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि cam actuated double acting hydraulic shock absorber में क्या है, कोई पिस्टन नहीं होता या सिंगल पिस्टन होता है या दो पिस्टन होते हैं या तीन पिस्टन होते हैं। तो इसका सही आंसर बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि दो पिस्टन होते हैं, ठीक है। Cam actuator double acting hydraulic shock absorber में दो पिस्टन होते हैं, ठीक है। चलिए आगे बताइए कि बक्स ऑफ बियर के लिए मुख्य कारण है। आपके ऑप्शन है रोटेशन के कुछ पॉइंट्स पर भिन्न भिन्न भार होना, या फिर बक्साफ्ट रोटेशन के कारण सेंट्रीफ्यूगल फोर्सेस, या कनेक्टिंग रॉड में बेअलाइनमेंट, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि क्रैंकशाफ्ट वाइब्रेशन का मुख्य कारण क्या होता है। यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बताइए टार्क में विविधता, या फिर गैस एवं कंबशन प्रोडक्शन का साइकिलिंग वेरिएशन, या पुर्जों के असंतुलित भार, या उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। टार्क में विविधता, गैस एवं कंबशन प्रोडक्शन का साइकिल वेरिएशन, या फिर पुर्जों के संतुलित भार, ठीक है, असंतुलित भार। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि कैम में बेस सर्किल तथा नोच के मध्य की दूरी को क्या कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। कैम में बेस सर्किल तथा नोच के मध्य की दूरी को क्या कहा जाता है? लिफ्ट, लोब, फ्लैंज, पिच। तो इसका सही आंसर हो जाएगा लिफ्ट कहा जाता है, ठीक है। Option number C is right answer, lift कहा जाता है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि एंटी लॉक ब्रेक सिस्टम यानी कि एबीएस का कार्य क्या होता है, यानी कि anti lock brake system ABS का क्या कार्य है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। Option number C is the right answer, option number C is the right answer, ठीक है। यानी कि ब्रेक के समय व्हील की लॉकिंग की रोकथाम करने हेतु डायरेक्शन कंट्रोल बनाए रखना, ठीक है, यह इसका मुख्य कारण है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि फोर व्हील ड्राइव यानी कि फोर डब्ल्यू डी में गियर बॉक्सेज की संख्या होती है एक, दो, तीन, चार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दो, ठीक है, दो इज़ द राइट आंसर. चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि स्टीयरिंग गियर में गियर सेक्शन या दांत वाला रोलर डैश डैश के साथ लगा होता है। आपके ऑप्शन है बाल बेयरिंग या फिर रोलर बेयरिंग, वर्म या फिर स्टीयरिंग व्हील। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका वर्म, ठीक है, वर्म के साथ लगा रहता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए वह कौन सी एक मात्र सर्विस है जिसकी ज़रूरत सामान्य रूप से लिफ्टिंग स्टीयरिंग लिंकेज में पड़ती है, ठीक है। आपके ऑप्शन है टाई रॉक एडजस्टमेंट, लुब्रिकेशन या फिर बाल ज्वाइंट रिप्लेसमेंट या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ये, ठीक है, टाई रॉड एडजस्टमेंट, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि अत्यधिक टो इन निम्न के द्वारा नोटिस किया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, कॉर्नर लेने के कारण अत्यधिक टायर वियर पर, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि सर्वाधिक व्यापक रूप से प्रयुक्त होने वाले ब्रेक डैश डैश ऑपरेटेड होते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हाइड्रोलिकली, ठीक है, हाइड्रोलिकली ऑपरेटेड होते हैं, ठीक है। चलिए आगे बताइए कि किसी कार के चार टायरों में से निम्न में से कौन सा टायर सर्वाधिक वियर करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा राइट रियर टायर, ठीक है, राइट रियर टायर सर्वाधिक वियर करता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि निम्न में से क्या ठीक करने के लिए व्हील रिम से भार जोड़ा जा सकता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा व्हील बैलेंस, ठीक है, व्हील बैलेंस करने के लिए व्हील रिम से भार जोड़ा जा सकता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि स्टीयरिंग गियर क्या रैक एवं पिनियन टाइप के होते हैं या वर्म और एवं लोरर टाइप के होते हैं या फिर सर्कुलेटिंग वाल्व टाइप के होते हैं या इनमें से किसी भी प्रकार के होते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए इसका ऑप्शन देखते हैं। इसका ऑप्शन हो जाएगा इनमें से सभी प्रकार के होते हैं, यानी कि रैक एवं पिनियन टाइप के भी होते हैं, वर्म एवं लोरर टाइप के भी होते हैं और सर्कुलेटिंग वाल्व टाइप के भी होते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि वाहन का व्हील बेस किसे कहते हैं, ठीक है। बताइए वाहन का व्हील बेस किसे कहते हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो किसे कहते हैं? आपका फ्रंट एवं फ्रंट एवं रियर एक्सल के बीच की दूरी, या फिर फ्रंट, या दूसरा नंबर है आपका फ्रंट टायरों के बीच की दूरी, या वाहनों की कुल लंबाई, या टायरों की चौड़ाई। तो इसका सही आंसर हो जाएगा यानी कि फ्रंट एवं रियर एक्सल के बीच की दूरी, ठीक है। यह आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आज के लिए इतना है बच्चों, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।